क्या आप अपने लिए एक एक्सयूवी कार देख रहे हो जो कि कॉम्पैक्ट भी हो और आपको एक्सयूवी का फील भी देखने मिले? तो ये कार आपके लिए परफेक्ट रहेगी दोस्तों। ये है दोस्तों kia की sonet 2024 मॉडल, बहुत ही अपग्रेडेड मॉडल है दोस्तों। इसके पहले वाले मॉडल से ये काफ़ी ज़्यादा फीचर्स से भरमार है दोस्तों, सेफ्टी से भी भरमार है, काफ़ी अच्छी लुक्स देखने मिल जाती है और इसमें आपको बहुत ही बेहतरीन से एडास लेवल्स भी देखने मिल जाते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त गाड़ी है दोस्तों। तो इसका प्राइस चालू होता है हमारे नागपुर में साढ़े नौ लाख से 19 लाख के बीच में ये इसका ऑन रोड प्राइस चालू होता है हमारे नागपुर में। अगर आपको बेटर प्राइस जानना है तो अपने शहर में जाके कोई भी kia के शोरूम में जाके आप अपने एरिया का प्राइस जान सकते हो। बहुत ही बेहतरीन सी ये गाड़ी देखने मिल जाती है दोस्तों। इसका इंजन की बात करेंगे दोस्तों, इसमें अपने को तीन इंजन ऑप्शन देखने मिल जाते हैं, जो कि 1197 सीसी का इंजन देखने मिल जाता है, 1493 सीसी का इंजन देखने मिल जाता है और 998 सीसी का इंजन देखने मिल जाता है। और ये आपको इंजन ऑप्शन पेट्रोल और डीजल में देखने मिल जाता है। ट्रांसमिशन की बात करेंगे दोस्तों, ट्रांसमिशन इसमें आपको मैनुअल भी देखने मिल जाता है और क्लचलेस मैनुअल आईएमटी का ऑप्शन भी दिया गया है और ऑटोमेटिक, मतलब आपको जो ट्रांसमिशन चाहिए दोस्तों वो आप इसमें चूज़ करके आप वो गाड़ी बाय कर सकते हो। फाइव सीटर में आपको ये गाड़ी देखने मिल जाती है दोस्तों। और इसका माइलेज की बात करेंगे दोस्तों, माइलेज बहुत ही बेहतरीन सा निकाल के देती है डीजल में। अगर मगर आपको पेट्रोल ऑप्शन भी है दोस्तों तो इसको आप पेट्रोल में भी ले सकते हो। तो पेट्रोल में दोस्तों ये अठारह की माइलेज क्लेम कर लेती है और डीजल में ट्वेंटी फोर, मतलब अठारह से ट्वेंटी फोर का माइलेज आपको पेट्रोल डीजल में मिल जाएगा दोस्तों। टॉर्क की बात करेंगे दोस्तों, मैक्स टॉर्क एक सौ पंद्रह और एक सौ सेवेंटी टू, टू फिफ्टी एन एम का टॉर्क, मतलब ये तीन प्रकार के आपको टॉर्क देखने मिल जाएगा, जो कि आप जो इंजन चूज करोगे उस हिसाब से आपको ये मैक्स टॉर्क देखने मिल जाएगा दोस्तों। मैक्स पावर बीएचपी की बात करेंगे दोस्तों, 82 बीएचपी की और 113 बीएचपी की और 118 बीएचपी का ये पावर निकाल के देती है। बूट स्पेस की बात करेंगे दोस्तों, 392 लीटर का आपको बूट स्पेस देखने मिल जाएगा। और डायमेंशन की बात करेंगे दोस्तों, आपको गाड़ी की हाइट, विड्थ और लेंथ आपको कितनी मिलता है। लेंथ दोस्तों आपको यहाँ पर 9995 एन एम का आपको लेंथ देखने मिल जाता है। विड्थ बात करेंगे दोस्तों 1790 एम एम का आपको विड्थ देखने मिल जाता है। हाइट की बात करेंगे 1647 एम एम का आपको हाइट देखने मिल जाता है। बहुत ही कमाल की इसकी लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, विड्थ भी काफ़ी अच्छी है और हाइट भी काफ़ी अच्छी है दोस्तों। तो ये पावर तो आपको बहुत ही बेहतरीन से निकाल के देंगे दोस्तों। और माइलेज की बात कर रहे हैं दोस्तों, माइलेज के साथ आपको इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने मिल जाता है जो कि 45 लीटर का आपको देखने मिल जाता है। बहुत ही अच्छी गाड़ी रहेगी दोस्तों, अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हो। फ्रंट व्हील ड्राइव में आपको ये गाड़ी देखने मिल जाती है। ये देख सकते हो किस तरीके का इसका खूबसूरत सा स्टीयरिंग व्हील है दोस्तों। आपको एडास लेवल भी मिल जाता है, क्रूज कंट्रोल भी देखने मिल जाता है और काफ़ी अच्छे पेडल शिफ्टर्स भी देखने मिल जाते हैं और कुछ इतनी बड़ी आपको स्क्रीन देखने मिल जाती है, इंफोटेनमेंट सिस्टम, एसी वेंट्स काफ़ी अच्छे दिए गए हैं और आप ये यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, बहुत ही अच्छे ये एसी के नॉब्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे, वेंटिलेटेड सीट्स देखने मिल जाती है, 360 डिग्री कैमरा देखने मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह आपको बहुत ही सही देखने मिल जाता है। और स्पीकर्स की बात करेंगे दोस्तों, बोस का साउंड सिस्टम देखने मिल जाता है दोस्तों, जिसमें आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम भी काफ़ी ज़बरदस्त है, स्पीडोमीटर भी पूरा डिजिटल है और इस प्रकार की आपको ये सनरूफ देखने मिल जाती है। वॉइस असिस्टेंट के साथ आपको ये सनरूफ अवेलेबल हो जाती है। और यहाँ पर आपको रीडिंग लैंप है दोस्तों, यहाँ पर आप स्पेक्स रख सकते हो, काफ़ी अच्छी स्टोरेज दी गई है। ये आपके सन वाइजर है दोस्तों, जो कि आपको सन से बचाने के लिए। यहाँ पर आपको एक मिरर देखने मिल जाता है और कुछ इस तरीके का ये डोर रहेगा। डोर भी काफ़ी अच्छा दिया गया है और प्रॉपर आपको ब्लैक का थीम देखने मिल जाता है और डोर पर बीच कलर में देखने मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मोबाइल चार्ज करने के लिए वायरलेस चार्जिंग भी देखने मिल जाता है और साथ ही साथ में टाइप सी पोर्ट भी देखने मिल जाता है और नॉर्मल यूएसबी पोर्ट भी देखने मिल जाता है। और ये है दोस्तों ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, बहुत ही बेहतरीन सा आपको गाड़ी चलाने में बहुत ही रिलैक्स फील होगा दोस्तों। यहाँ पर आपको हैंड रेस्ट पे भी स्टोरेज देखने मिल जाती है, कुछ इस तरीके की लेदर सीट्स देखने मिल जाती है और बहुत ही अच्छी ये लेदर सीट्स है। यहाँ पर साउंड सिस्टम की बात करेंगे और स्पीकर्स की बात करेंगे तो आपको बोस का सराउंड साउंड देखने मिल जाएगा, जो बहुत ही बहुत ही अच्छा साउंड प्रोड्यूस करने वाला है। इस गाड़ी में आपको बेहतरीन सा बोस के स्पीकर्स देखने मिल जाते हैं। कुछ इस तरीके का यह बैक डोर रहेगा, ये सन शेड्स रहेंगे जो कि आपको इनबिल्ट देखने मिल जाते हैं, जो कि रोलेबल रहेंगे दोस्तों, जो कि आपको गा, किया गाड़ी में ही अवेलेबल हो जाते हैं। मतलब कोई भी किया की कार लीजिए, आपको सन सेट्स बैक सीट में आपको मिल ही जाते हैं दोस्तों। कुछ इस तरीके का ये स्पीकर रहेगा, पीछे में बैक स्पीकर रहेगा और यहाँ पर आपको बॉटल होल्डर्स भी देखने मिल जाते हैं, जो कि एक एक लीटर की बॉटल आ ही जाएंगी चारों के चारों डोर्स में। और यहाँ पर आपको रीडिंग पीछे में भी रीडिंग लैम्प्स देखने मिल जाता है। ये ग्रैब हैंडल्स भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, ब्लैक का थीम काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पर आपको मोबाइल रखने के लिए भी आपको जगह मिल जाती है, मतलब आपको टाइप सी पोर्ट्स भी देखने मिल जाते हैं पीछे में चार्जिंग करने के लिए आपके फ़ोन को। रियर एसी वेंट्स भी आपको अवेलेबल हो जाते हैं। मतलब इस गाड़ी में क्या नहीं है दोस्तों, आपको सारे के सारे चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हो जाती है। मतलब ये गाड़ी नहीं है दोस्तों, बस बेहतरीन सा एक आपका घर बोल सकते हो या गाड़ी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो इसको। बहुत ही फीचर्स के साथ आपको ये गाड़ी अवेलेबल हो जाती है, जो कि है Kia sonet 2024 मॉडल। बहुत ही फीचर्स देखने मिल जाते हैं, लुक्स भी थोड़ा सा पहले के मुकाबले में बहुत ही इन्हेंस हुए, काफ़ी अच्छा ये स्टीयरिंग व्हील है दोस्तों। यहाँ पर आपको जीटी लाइन की बैजिंग देखने मिल जाती है और यहाँ पर एयरबैग्स की बात करेंगे, छः एयरबैग्स देखने मिल जाती है, जो कि अभी गवर्नमेंट ने भी अभी अपना मैंडेटरी कर दिया है दोस्तों। आपको यहाँ पर दोनों की दोनों स्क्रीन डिजिटल देखने मिल जाते हैं, इंफोटेनमेंट सिस्टम और स्पीडोमीटर दोनों के दोनों आपको डिजिटल देखने मिल जाते हैं। और पीछे के ड्रम ब्रेक्स है दोस्तों, सॉरी पीछे में डिस्क ब्रेक्स है और फ्रंट में भी डिस्क ब्रेक्स है, क्योंकि ये दोस्तों टॉप मॉडल है। टॉप मॉडल में ही आपको ये दोनों भी तरफ आपको डिस्क ब्रेक देखने मिल जाता है। और इसकी देख सकते हो दोस्तों ये सनरूफ काफ़ी अच्छी लग रही है और इसके ये डुअल टोन मॉडल है दोस्तों, डुअल टोन कलर में आपको देखने मिल जाता है, जो कि रेड और ब्लैक। ये है दोस्तों सोनेट की बैजिंग, काफ़ी खूबसूरत और बेहतरीन सी गाड़ी आपको देखने मिल जाती है। और साढ़े नौ लाख से स्टार्टिंग हो जाती है दोस्तों 19 लाख का टॉप मॉडल चल जाता है। टॉप मॉडल लोगे तो फीचर ही फीचर देखने मिल जाते हैं, मगर आपको बेस मॉडल में भी और मिड वेरिएंट में भी काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको अवेलेबल हो जाते हैं। इसकी ग्रिल वगैरह देख सकते हो दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त ये ग्रिल है दोस्तों। और यहाँ पर पहले क्रोम का आता था, अभी जो कि आपको ग्रे क्रोम देखने मिल जाता है। यहाँ पर ब्लैक्स, पियानो ब्लैक्स में ये ग्रिल देखने मिल जाती है, बहुत ही अच्छी। और 360 डिग्री कैमरा देखने मिल जाता है यार इसमें, और काफ़ी अच्छी आपके गाड़ी को मतलब हीट से बचाने वाली काफ़ी अच्छे वेंट्स दिए गए हैं, काफ़ी अच्छी जगह है जो कि आपकी गाड़ी ज़्यादातर हीट नहीं करेगी दोस्तों, काफ़ी अच्छी रहेगी ये गाड़ी। और यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा देखने मिल जाता है, जो कि कॉम्पैक्ट एक्सयूवी है दोस्तों। तो कॉम्पैक्ट एक्सयूवी में काफ़ी अच्छी स्पेस देखने मिल जाती है, कोई भी गाड़ी लीजिए। कुछ इस तरीके की ये गाड़ी की डिटेल्स रहेंगी। बैक में भी स्पॉइलर देखने मिल जाता है काफ़ी अच्छा सा। यहाँ पर देख सकते हो ये है अपने डी फॉगर दोस्तों, डी फॉगर भी आपको अवेलेबल होता है, रियर वाइपर भी देखने मिल जाता है। और कनेक्टेड ब्रेक लाइट है दोस्तों, जो कि कनेक्टेड ब्रेक लाइट काफ़ी अच्छा ये कूल सा लगता है सभी को। ब्रेक मारने पे पूरी की पूरी पट्टी सी ये जल जाती है। और यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ ये गाड़ी अवेलेबल हो जाती है। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, तो ज़रूर से लाइक कीजिए मेरे इस वीडियो को, मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। मैं फूडी वीडियोस भी बनाता हूँ, जिसका नाम है, उस चैनल का नाम है फूडी रजत। तो दोस्तों उसे भी ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ पर मैं न्यू न्यू फूड के वीडियोस डालते रहता हूँ। तो कैसा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और कुछ मेरी सजेशन वीडियोज़ है जिसे आप देख सकते हो। और मेरे वीडियो में कुछ भी गलती होंगी तो माफ़ कीजिए, मैं और भी अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करूंगा, धीरे-धीरे इम्प्रूव होने की कोशिश करूंगा। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को। मैं मिलता हूँ आपको किसी न्यू वीडियो के साथ, किसी न्यू कार के साथ।